आज के टॉपिक में हम IMM brush को कवर करने वाले हैं। ये IMM brush क्या होते हैं और कैसे इनका यूज़ करते हैं वो हमें देखना है। तो हमारे पास ये मॉडल है, लास्ट क्लास में हमने लास्ट लेसन में ये मॉडल यूज़ किया था और इसके थ्रू हमने ब्रश के बेसिक कॉन्सेप्ट समझे थे। जिसने नहीं देखा है लास्ट क्लास लेसन नंबर ग्यारह, वो आप देख लेना। इसको हम कंटिन्यू करते हैं। तो इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, सबसे पहले इसके हम आई बॉल लगाते हैं, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। अपेंड करना है, आई बॉल के लिए हमें स्फीयर को क्लिक करना होगा और ऑल्ट के साथ इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके इसका साइज़ हमें छोटा करना है, तो काफ़ी छोटा करना पड़ेगा। और ये अंदर चला गया है, थोड़ा सा बाहर लाना है फ्रंट साइड में, और इसको रिसाइज करते हैं बाहर करके, एंड यहाँ साइड से थोड़ा सा देखना होगा और छोटा करना पड़ेगा। तो ये देख लेना, ये आपके अकॉर्डिंग थोड़ा सा और अंदर होना चाहिए। यहाँ पे I think थोड़ा सा और अंदर कर सकते हैं, लाइक वाइज दिस. और इसी की एक कॉपी हमें करनी है, तो हम जी प्लगइन में यहाँ से सब टूल मास्टर में जा कर के मिरर एक्स में चाहिए हमको, तो ये ये देखिए, तो हमने इसकी कॉपी बना दी और आई बॉल लगा दिया। फ़िलहाल में चलते हैं, हमारा जो मेन टॉपिक था हम उस पर आ जाते हैं। हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर देखना है कि IMM brush कैसे यूज़ करते हैं। तो ब्रश हमने देखे थे लास्ट टाइम, ये देखो ब्रश का आइकन है, और इस पर अगर हम क्लिक करेंगे तो ब्रश का एक पूरा पैनल खुलेगा बड़ा सा, बहुत सारे। ये देखिए सारे ब्रशेज़ यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, और हम वन बाय वन ये सारे ब्रश कवर करेंगे, देखते हैं कितने ब्रश कवर हो सकते हैं अच्छे से। आप लोगों की हेल्प चाहिए, बस आप लोग पेशेंस के साथ मेरे साथ बने रहना, या फिर अपने कीबोर्ड से बी फॉर ब्रश आप क्लिक बी क्रैक क्लिक करेंगे तो आप देखोगे यहाँ पर बहुत सारे ब्रशेस वही आ गए हैं। तो आप या तो यहाँ से क्लिक करोगे या फिर बी से बी बी बटन को क्लिक करेंगे। तो बेसिकली हमें क्या करना है, ब्रश के अंदर हमें कैटेगरी ढूंढनी है कि IMM brush होते कहाँ पर है। तो हम पहले तो बी प्रेस करेंगे और उसके बाद आई प्रेस करेंगे, तो जितने भी IMM brush होंगे, ये देखिए IMM लिखा हुआ है सबके सामने, ये सारे के सारे ब्रश हमें फिल्टर होकर के दिखने लगेंगे, राइट। यहाँ पर अगर आप क्लिक करते हो तो ये सारे ब्रश इसमें सारे के सारे IMM brush भी शामिल हैं, पर ऐसे क्योंकि बहुत सारे ब्रश हैं आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं। ये देखिए IMM, IMM, तो हमें केवल आई वाले ब्रश चाहिए, तो आई ब्रश को आप आई बटन को क्लिक कर सकते हैं। ये सारे के सारे IMM brush होते हैं। IMM का मतलब होता है इंसर्ट मल्टी मेश, ठीक है। इंसर्ट मल्टी मेश का मतलब उसके पास में बहुत सारे ब्रशेस के ऑप्शन मिल जाएंगे। जैसे हमें यहाँ पर आप लोग ये सारे एक एक करके देख लेना, सब एक ही तरह से काम करते हैं, पर सबकी एक कैटेगरी है। जैसे हम इसका यूज़ करेंगे I M M body part. इसको अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि ब्रश आपका चेंज हो गया है और जो I M M body part वाला ब्रश था वो लोड हो गया है। साथ में उसके पास में कितने पार्ट्स हैं वो देखिए यहाँ पर। तो जितने भी I am M brush होते हैं ना, तो इसका मतलब उसके पास में मल्टी टाइप के शेप्स अवेलेबल होते हैं। कोई भी ब्रश I M M brush अगर आप लेते हो तो। तो यहाँ पर देखिए hand, nose and feet and animal, nose वगैरह सब बने हुए हैं। तो आप चाहते हैं इसी पार्ट का, देखिए पूरा पूरा फेस भी बना हुआ है मेल फीमेल का, और उनके टॉर्सो पार्ट भी बने हुए हैं। तो आप चाहते हो कि हम आ, कुछ यूज़ करना चाहते हैं तो हमें आ, कैसे करना वो देखते हैं। लेट्स कि हम इसका नोज़ यहाँ पर आ, फिट करना चाहते हैं, तो इसमें नोज़ हमारे पास में ये है, ठीक है। तो ये नोज़ पहले से ही पड़ी हुई है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस नोज़ को हटा देंगे। तो एस प्रेस करेंगे, ब्रश का साइज छोटा करेंगे और शिफ्ट बटन को प्रेस करेंगे ताकि इस एरिया को हम स्मूथ कर पाएँ। हमने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि आप शिफ्ट के साथ में स्मूथ कर सकते हो उस एरिया को। ये ब्रश स्मूथनेस के साथ काम करेगा अगर आपने शिफ्ट बटन को होल्ड करके रखा हुआ है तो। तो कोई भी ब्रश होगा वो स्मूथनेस की तरह बिहेव करेगा। तो हमने इस एरिया को बिल्कुल स्मूथ कर दिया, राइट। यहाँ पर तो ये ये हमने इसलिए किया क्योंकि यहाँ पर हम एक बनी बनाई नोज़ लाना चाहते हैं। तो नोज़ कहाँ मिलेगी? I M M brush में। कौन सा ब्रश है? I M body part, right. तो यहाँ पर देखिए लिप्स भी हैं, आपको लिप्स लगाना है तो पहले स्मूथ कर लीजिए, ईयर लगाने हैं तो पहले ये हटा दीजिए, स्मूथ कर लीजिए, आई लगानी है तो यहाँ पर आई भी पड़ी हुई है ना। हम यहाँ नोज़ लगाना चाहते हैं तो हमने नोज़ को क्लिक कर दिया। जैसे ही क्लिक करेंगे ये नोज़ यहाँ पर लोड हो गया है। अब आप इस नोड को यहाँ पर लगा सकते हो। तो इसको अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना, घुमा के रोटेट करके, पर अभी नहीं आ रहा है सही। तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा दूर करते हैं, एफ प्रेस करते हैं ताकि हमारा मॉडल सेंटर पे आ जाए और थोड़ा सा फ्रंट पे रखते हैं। उसके बाद ये नोज़ को क्लिक करते हैं और फिर यहाँ पर ड्रॉ करते हैं। तो देखिए नोज़ आ रही है, अभी ये छोटी बड़ी आ रही है। जैसे इसको हम छोड़ेंगे तो देखिए बीच पीछे वाला जो ऑब्जेक्ट हमारा ब्लैक कलर का हो गया है, मतलब ये मास्क हो गया है। तो अभी इस एरिया में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये वाइट एरिया है इसी के ऊपर। तो आपको यहाँ से मूव टूल क्लिक कर लेना है और इसको सेट करना है। तो हम थोड़ा सा चलते हैं ऊपर की तरफ, थोड़ा सा रोटेट करना है ऐसा, और पीछे की तरफ चलना है कुछ इस टाइप से। यहाँ पर फ्रंट से एक बार देखते हैं, काफ़ी बड़ी नोज़ हो गई है ये तो। आपको लगता है अगर ठीक है तो सफिशिएंट है, नहीं तो आप यहाँ से आप छोटा बड़ा कर सकते हैं, स्केल कर सकते हैं। काफ़ी नोज़ बाहर की तरफ जा रही है और ओवरऑल स्केल करके छोटी कर सकते हैं क्योंकि ये चाइल्ड है, इसके हिसाब से नोज़ होनी चाहिए। तो नोज़ को थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको लगता है कि थोड़ा सा नोज़ नीचे होना चाहिए, आप कर सकते हो, या फिर चौड़ी होनी चाहिए, पतली होनी चाहिए, वो जैसी भी है आपको डिसाइड करना है। तो अगर आप सेटिस्फाइड हो जाते हो कि ये ठीक है नोज़ हमारी, तो आप कंट्रोल के साथ में कंट्रोल प्रेस करके बाहर क्लिक कर सकते हो ऐसा करके, और यहाँ से आप वापस से ड्रा मोड में आ सकते हो। तो ये देखिए नोज़ आपकी यहाँ पर फिट हो गई इस तरह से। तो आप इसी तरह से कुछ भी यहाँ पर ऐड करा सकते हैं, कुछ भी एनीथिंग जो भी यहाँ पर पार्ट्स हैं। तो ये होते हैं IMM brush. अगर आप इस I am M की जगह कोई और ब्रश लेना चाहते हैं तो हम चलते हैं बी फॉर ब्रश और I for I M M. तो जितने भी I for M M brush के साथ में आ रहे हैं फिर से आपको सारे दिखाई देने लगेंगे। लेट्स की हम इनमें से कोई दूसरा यूज़ करना चाहते हैं कि जैसे ये देखिए I am M टून लिखा हुआ है, तो ये I am M का मतलब इसमें टून, टून का मतलब कार्टून ही इसमें सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो देखिए लोड हो रहा है, अभी लोड हो गया। इसमें जितने भी शेप आपको मिल रहे हैं सब कार्टूनी बॉडी के हिसाब से मिल रहे हैं। आपको लगता है कि इनमें से कोई आ, आपको यूज़ करना है तो आप उसका यूज़ यहाँ पर कर सकते हैं। लेट्स की कोई मॉडल हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है इसका हम यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए आई बॉल भी पड़ी हुई है यहाँ पर, इसमें से हमें कुछ ऐसा नहीं लग रहा है कि हम इसका यूज़ करें, तो हम चेंज कर सकते हैं यहाँ से IMM brush. और ये बेसिक शेप्स हमारे पास में अवेलेबल हैं, इनमें से देखते हैं कुछ यूज़ कर सकते हैं। तो ये बेसिक में बेसिक शेप्स आ रहे हैं, चलो ये इसका यूज़ करते हैं। ये कोन लगा हुआ है, अगर हम इसको चलाते हैं कोन को यहाँ पर तो देखिए ऐसा आ रहा है, राइट। ये आप कंट्रोल के साथ में अगर क्लिक करते हो, आप जब भी क्लिक कर रहे हो कंट्रोल प्रेस करते हो तो एक उनका एक साइज़ लिमिट हो जाएगा। आप जब भी कंट्रोल प्रेस करोगे तो उनका वो सेम साइज़ बन के आएगा। आप देखिए बन रहा है, हमने कंट्रोल प्रेस कर दिया तो जो भी शेप बन रहा है वो सेम साइज़ का डिफ़ॉल्ट साइज़ में, जो भी उसका डिफ़ॉल्ट साइज़ है उसी साइज़ में बन के आएगा। आप कोई दूसरा मॉडल यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ से लेट्स सेलेक्ट करना है आपको और दूसरा मॉडल भी आप यूज़ कर सकते हो। आप अगर कंट्रोल प्रेस करते हो तो वो डिफ़ॉल्ट जो भी उसका साइज़ होगा वो उसी साइज़ में ही रहेगा, इससे ज़्यादा नहीं हो पाएगा। आप इस तरह से देख सकते हैं जी। और जब आपका हो जाए तो कंट्रोल के साथ बाहर आपको क्लिक कर देना है, एफ प्रेस करना है। तो देखिए इतने सारे यहाँ पर आ, बन गए। तो इस तरह से आप IMM brush का यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत सारे यहाँ पर ब्रश I am M हैं, आप यहाँ पर देख लेना, सारे के सारे एक ही तरह से यूज़ होते हैं, बस इनके अंदर क्या होंगे, शेप्स अलग-अलग होंगे। तो जो भी शेप आपको यूज़ करना आप उनका यूज़ करना, और कैटेगरी वाइज है तो ये आपका काम है, आप इसको कैसे यूज़ करते हो वो देखना। हम मिलेंगे अगले वीडियो में। हमने IMM brush use करना सीख लिया है। अगले वीडियो में हम देखेंगे IMM brush अगर हमें अपना बनाना है नया फ्रेश तो वो हम कैसे बनाएंगे। तब तक के लिए वीडियो को आप सब्सक्राइब ज़रूर करना, कमेंट लिखना। Thank you.